जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 15 मार्च 2023 को सूर्यदेव अपने शत्रु शनि की राशि कुंभ से निकलकर देवगुरु बृहस्पति की राशि मीन में राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं, जहाँ पहले से ही देवगुरु बृहस्पति विराजमान हैं। तो ऐसे में सूर्य का यह गोचर धनुराशि के लोगों को किस तरह से प्रभावित करेगा? इस दौरान आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन पर क्या असर पड़ेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। दोस्तों सूर्य और शनि एक दूसरे के प्रति शत्रुता का भाव रखते हैं और सूर्य व शनि की युति जातक के जीवन में कष्ट का कारक भी बनती है। जब सूर्य और शनि की युति होती है तो जातक को इससे गंभीर परिणामों से गुजरना पड़ता है। अब ऐसे में 15 मार्च को सूर्यदेव कुंभ राशि से निकलकर देवगुरु बृहस्पति की राशि में चले जाएँगे और सूर्य शनि की युति का अंत होगा। तो दोस्तों सूर्य का मीन राशि में गोचर 15 मार्च 2023 की सुबह छह बजकर तेरह मिनट पर होगा और यह गोचर धनुराशि के लोगों के जीवन में बड़े बदलाव लेकर आएगा। मीन राशि एक जल तत्व की राशि है और देवगुरु बृहस्पति इसके स्वामी हैं। मीन राशि शांति, पवित्रता, अलगाव और एक सामान्य व्यक्ति की पहुँच से बाहर के स्थानों का प्रतिनिधित्व करती है। ज्योतिष में सूर्य को सभी नौ ग्रहों के बीच राजा का दर्जा प्राप्त है। इन्हें आत्मा का कारक भी कहा जाता है। इसके अलावा सूर्य पिता, सरकार, राजा और उच्च अधिकारियों के हितैषी होते हैं। साथ ही ये जातक की गरिमा, स्वाभिमान, अहंकार और करियर का प्रतीक होते हैं। ऐसा माना जाता है कि सूर्य हमारे समर्पण, सहन शक्ति, जीवन शक्ति, इच्छा शक्ति, मान सम्मान और नेतृत्व करने की क्षमता आदि को नियंत्रित करते हैं। जब सूर्य मीन राशि में गोचर करेंगे तो अपनी सारी नकारात्मकता और अहंकारी प्रवृत्ति को समाप्त कर देंगे और पुनः ऊर्जावान हो जाएँगे। इसलिए सूर्य का मीन राशि में यह गोचर आपके जीवन में अच्छे बदलाव लाएगा।
धनु राशि के लोगों के लिए सूर्य नौवें भाव के स्वामी हैं और इस गोचर काल के दौरान सूर्य आपके चौथे भाव, यानी कि माता, वाहन, भवन, भूमि के भाव में गोचर करेंगे। तो यहाँ सूर्य आपको अच्छे परिणाम देने वाले होंगे और यहाँ आपके चतुर्थ भाव में पहले से ही देवगुरु बृहस्पति विराजमान है, जो ज्ञान और धन के कारक हैं। तो ऐसे में परिवार में सुख शांति बनी होगी, एक दूसरे के प्रति प्रेम भाव बढ़ेगा, आपसी रिश्ते अच्छे होंगे, माता के साथ संबंध अच्छे होंगे और माता की ओर से धन प्राप्ति के योग बनेंगे। इस दौरान यदि आप वाहन खरीदने की प्लानिंग कर रहे हैं या कोई मकान बनाना चाह रहे हैं, मकान खरीदने की प्लानिंग है, तो इस दौरान आपके सपने साकार होते हुए दिखाई देंगे, आपको वाहन सुख की प्राप्ति होगी। प्रॉपर्टी में किया गया निवेश अच्छा फायदे देने वाला होगा। जिन कार्यों में पहले ना के बराबर परिणाम प्राप्त हो रहे थे, उनमें अब अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे, अच्छा धन लाभ होगा और आर्थिक स्थिति बेहतर होगी। इस दौरान आपका झुकाव आध्यात्म की ओर होगा, धार्मिक यात्रा पर भी जाने के योग बनेंगे। सूर्य चतुर्थ भाव में अपनी दिशात्मक शक्ति खो देते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप आपके घरेलू जीवन में कुछ उतार चढ़ाव आ सकते हैं। तो ऐसे में आपको अपनी वाणी पर संयम रखना होगा, साथ ही अपने गुस्से पर काबू रखना होगा। सूर्यदेव यहाँ आपके स्वास्थ्य को भी प्रभावित करेंगे, तो ऐसे में खान पान पर ध्यान रखें। हालाँकि यहाँ आपके अपनी माँ के साथ संबंध अच्छे होंगे और माँ का पूरा सहयोग भी आपको मिलेगा। माँ का प्रेम और स्नेह आप पर बना रहेगा। नौकरी पेशेवर लोगों के लिए यह अवधि काफी अच्छी साबित होगी, क्योंकि सूर्य आपके दसवें भाव यानी पेशेवर और करियर के भाव पर दृष्टि डालेंगे। साथ ही गुरु की दृष्टि भी आपके करियर पर होगी और गुरु की दृष्टि जिस भाव पर होती है, जिस घर पर होती है, वहाँ अमृत के समान फल की प्राप्ति होती है। साथ ही सूर्य का भी सपोर्ट है। सूर्य और गुरु की युति आपके लिए फायदेमंद साबित होगी। आपके जीवन में चार चाँद लगाने का कार्य करेगी। करियर में अच्छी उन्नति देखने को मिलेगी। साथ ही व्यवसाय में, व्यापार में अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। अचानक धन प्राप्ति के योग भी बनेंगे। इस दौरान काम के सिलसिले में कुछ यात्राओं पर भी जाना होगा। यात्राएँ आपके लिए फलदायी साबित होंगी। कुल मिलाकर समय आपके लिए काफी अनुकूल होगा। यह समय छात्रों के लिए भी अनुकूल होगा, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति जो कि ज्ञान के कारक हैं और सूर्य के साथ युति में हैं, तो ऐसे में आपके ज्ञान में वृद्धि होगी। अपनी सूझबूझ से अपने कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ेंगे और परीक्षा में या प्रतियोगी परीक्षा की तैयारियों में लगे हुए छात्रों को अनुकूल परिणाम की प्राप्ति होगी। बेरोजगार लोगों को रोजगार के अवसर प्राप्त होंगे। अविवाहित लोगों के लिए भी समय काफी सुखद होगा। विवाह के योग बनेंगे, तो समय आपके लिए काफी अनुकूल साबित होगा। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को।